लगा कि हमको अभिनेता बनना है तो टीबी में एक सीरियल आता था फौजी और सरकस तो टीबी में वो काम करते थे उसमें थोड़ी सफलता मिल गई तो बंबे पहुच गए जिसने काम दिया उसके पिक्चर में काम किया वो पिक्चर हिट हो गई बड़े स्टार बन गए तो ओनर कहा नहीं में हम खाली रॉमांटिक पिक्चर के में काम करें अपने हिसात का मूवी बनाएंगे उससे और सफलता मिल गए तो कहें कि महीं अब खाली यस छोपा और करम जोहर क przeciтор बलेगा काजोल काम करेगी तबे काम करेंगे और सफलता मिल गई मेगा मेगा स्टार हो गए अब कर रहें कि महीं अतना होम प्रोडक्शन जो होगा कहानी भी हम ही लिखें कि तबे नग काम करेंगे अब उनका तुलना आप अभिसेख बच्चन से पर लिजिए अभिसेख बच्चन जी जब आये तक है कि पहला पिक्चर जब जेपी दत्ता बनाएंगे तबे हम सुरू करेंगे क्योंकि वो अमिताफ बच्चन के लड़के हैं जब आपकी प्रिस्टभूमी इतनी बड़ी नहीं है आपकी परचान कोई आपके बाद दादा से नहीं है तो आपको काम करके ही अपनी पहचान बनाई है और पाहर से बैच के बाहर से देखने वाले को ऐसा लग सकता है कि वो रास्ता केड़ा मेरा है लेकिन उसी प्रिस्टभूमी रास्ते पर चलके ये पहचान बनाई है तब नहीं हाँ ठड़े हुए है कि जब हमारी छम्ता हो गई तब बिहार के लिए आए है और पूरी निस्था से उसको सुधारने का फ्यार हमारे बाबुजी भी पढ़ान मंत्री होते कम पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं लेशेते रस्मी जी कह रहा है कि हम बिहार सुधार बाबुजी मुखे मंत्री हैं जिसको कहेंगा मान जाएगा हमको तो गाओं में जाके बताना है भया हम है परसांद की सोर हम तुमको समझाने आए हैं तुमारे लिए बला करने आए लेकिन आप राजीव नांदी के लड़के हैं तो तो आप तो कहा है जाएगा कमारा भी कार रहा है जा नहीं तुमको तारेंगा है कि भाप कर दो जाएगा कर दो जाएगा